नमस्कार दोस्तों, NCRT आडियो बुक्स प्रस्तुत करते हैं, कक्षा 6 की भूगोल की पाठ्य पुस्तक, प्रिथवी हमारा आवास. प्रस्तुत है इस पुस्तक का पहला अध्याय, सौर्मंडल में प्रिथवी, सूर्यास्ट के बाद आकाश को देखना कितना अच्छा लगता है, आस्मान में पहले एक या दो चमकते बिंदू ही दिखते हैं, लेकिन बाद में इनकी संख्या बढ़ती जाती है, आप उनकी गर से देखेंगे तो आप पाएंगे कि इनमें से कुछ की टिम्टिमाहट अन्य से अलग है, ये बिना किसी टिम्टिमाहट के चंद्रमा के समान चमकते हैं, इन चमकीली वस्तुओं के साथ आप लगभग प्रति दिन चंद्रमा को भी देखते हैं, ये अलग-अलग समय पर अल आसमान साफ है तो आप आसमान का अवलोकन अच्छी तरह से कर सकते हैं। आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन समुहों द्वारा बनाई गई विविधाकृतियों को देख सकते हैं। ये एक नक्षत्रमंडल कहलाते हैं। स्थान पर रहता है। प्रिथवी को बहुत अधिक दूरी से जैसे चंद्रमा से देखने पर यह चंद्रमा की तरह चमकती हुई प्रतीत होगी। प्रिथवी से लगभग 15 करोड किलोमीटर दूर है। ग्रह हमारे सॉर्मंडल में 8 ग्रह हैं। सॉर्य से दूरी के अनुसार, बुद्ध, शुक्र, प्रिथवी, मंगल, ब्रहसपती, शनी, युरेनस तथा नेपच्यून है। सॉर्मंडल के सभी 8 ग्रह एक निश्चित पत पर सॉर्य का चक्कर लगाते हैं। ये रास्ते दीर्ग पृत्ताकार में फैले हुए हैं। ये कक्षा कहलाते हैं। बुद्ध सॉर्य के सबसे नजदीक है। अपनी कक्षा में सॉर्य के चारों और एक चक्कर लगाने में इसे केवल 88 दिन लगते हैं। शुक्र को पृत्वी का जुर्वा ग्रह माना जाता है क्यूंकि इसका आकार एवं आकृती लगभग पृत्वी के ही समान है। अभी तक प्लूटो भी एक ग्रह माना जाता था। परंतु अंतर राश्ट्रिय खगोलिय संगठन ने अपनी बैठक अगस्ट 2006 में यह निर्नल्या की कुछ समय पहले खोजे गयान्य खगोलिय पिंट 2003 UB 313, सिरस तथा प्लूटो, बौनिग्रह कहे जा सकते हैं। प्रिथवी, सूर्य से दूरी के हिसाब से प्रिथवी तीसरा ग्रह है। आकार में यह पांच्वा सबसे बड़ा ग्रह है। यह द्रुवों के पास थोड़ी चप्ती है। यही कारण है कि इसके आकार को भौ आप कहा जाता है। भौ आप का अर्थ है प्रिथवी के समान आ इनी कारणों से प्रिथवी सॉलमंडल का सबसे अद्भूत ग्रह है। प्रिथवी का एक चक्कर लगभग 27 दिन में पूरा करता है। इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ये मंगल एवं ब्रहस्पती की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। वैज्यानिकों के अनुसार क्षुद्र ग्रह, ग्रह के ही भाग होते हैं, जो की बहुत वर्ष पहले विसफोट के बाद ग्रहों से तूटकर अलग हो गए। उलकापिंट, सूर्य के चारों और चकर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उलकापिंट कहते हैं। यह लाखों तारों का समुह है, यह पट्टी आकाशकंगा यानी मिलकीवे है, हमारा सौर्मंडल इस आकाशकंगा का एक भाग है, प्राचीन भारत में इसकी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी, इस प्रकार इसका नाम आकाशकंगा पड़ा था, आकाशकंगा करोडों तारों, बादलों तथा गैसों की एक प्रनाली है, इस प्रकार की लाखों आकाशकंगाएं मिलकर ब्रमांद का निर्मान करती हैं, ब्रमांद की विशालता की कल्पना करना अत्यदिक कठिन है, वैग्याने कभी भी इसके बारे में अधिक से अधिक ज आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए अती मेहत्वपूर्ण है, ताकि हम आपके लिए इस ओडियो बुक को और भी बहतर बना सकें. अब हम आपसे मिलेंगे इसी पाठ्य पुस्तक के अगले अध्याय में. तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और खूबमन लगा कर पढ कीजिए. जय हिंग, जय भारत!